हाय फ्रेंड्स, आपका हमारा YouTube channel NMDC online classes पे स्वागत है। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, कई लोगों का कमेंट आ रहा है कि एग्जाम सेंटर बदलने के रिगार्डिंग, तो उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे और भी कई चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। ये आपका NMDC का पेज मैंने खोल के रखा है। तो फ्रेंड्स बता दूं, अभी जो आपका 27-28 को एग्जाम होना है उसके बारे में आप बिल्कुल ना डरें, आप जाएं बिना किसी डर के, आप एग्जाम लिखें और आप सफल होंगे। और दूसरा चीज़ फ्रेंड्स मैं बता दूं, अभी जो आप एग्ज़ाम सेंटर बदलने की बात कर रहे हैं वो चेंज नहीं किया जाएगा, क्योंकि मैनेजमेंट भी जो होता है श्रमिक संगठनों के कुछ दबाव में रहता है, इस वजह से। और फिर उनका तर्क क्या रहेगा, जैसे आप बोल रहे हैं कि एग्ज़ाम सेंटर चेंज किया जाए तो उनका तर्क ये रहेगा कि जो यहाँ का लोकल लोग है वो फिर बोलेगा लोग कि स्थानीय लोग हैं कि हम लोग कैसे एग्ज़ाम देने रायपुर जाएंगे। तो इस वजह से आप अपना पढ़ाई पे जो है पूरा फोकस करिए, अपनी तैयारी पर पूरा फोकस करिए। फ्रेंड्स और भी कुछ चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। ये जो आपका NMDC है इस्पात मंत्रालय के अंदर आता है। एक क्वेश्चन बनता है कि आपका राष्ट्रीय खनिज विकास निगम किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो इस्पात मंत्रालय के अंतर्गत आता है। अभी इस्पात मंत्रालय के मंत्री कौन है? रामचंद्र प्रसाद सिंह। तो आप लोग याद कर लेंगे रामचंद्र प्रसाद सिंह। और इस्पात राज्य मंत्री कौन है? फग्गन सिंह कुलस्ते। कुछ दिन पहले उनका दौरा हुआ था, कुछ दिन नहीं कुछ महीने पहले जो है NMDC किरंदुल में उनका दौरा हुआ था, बचेली में भी फग्गन सिंह कुलस्ते का। तो इस्पात राज्य मंत्री याद रखेंगे फग्गन सिंह कुलस्ते, और इस्पात मंत्री जो होता है अभी हैं रामचंद्र प्रसाद सिंह। और फ्रेंड्स मैं बता दूं, NMDC में पारदर्शिता को बरकरार रखने के लिए वहां पे एक अलग डिपार्टमेंट NMDC CVC का स्थापना किया गया है, ताकि वहां पे जो कर्मचारियों के बीच और भी चाहे जो भी है कुछ आ, मतलब भ्रष्टाचार ना हो। तो इसके रिगार्डिंग फ्रेंड्स मैं बता दूं, अगर जैसे आपको मतलब कोई सोशल मीडिया पे या कहीं से भी एक धमकी टाइप के दे रहा है कि आप एग्जाम देने मत आओ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ईमेल आईडी लिखा हुआ है, आप इस ईमेल आईडी को नोट कर लें। और भी मैं कुछ ईमेल आईडी आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, मोबाइल नंबर प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप उस पर ज़रूर मेल करें। और आपको सब्जेक्ट क्या लिखना होगा, आप डायरेक्ट मतलब थ्रेट, आपको थ्रेटन किया जा रहा है, धमकी दिया जा रहा है कि आपको एग्ज़ाम देने नहीं आना है। सब्जेक्ट में यही लिखेंगे कि NMDC exam regarding ठीक है, आपका एग्ज़ाम है तो आप लिखेंगे NMDC एग्ज़ाम से संबंधित। और उसके बाद देखिए ईमेल आईडी क्या है, C V O N M D C at the rate N M D C dot C O dot in. यहाँ पे आप जो आपको समस्या आ रहा है, आपको धमकी दिया जा रहा है, उस चीज़ को हिंदी में, आपको इंग्लिश नहीं आता है अगर लिखने तो आप हिंदी में उस चीज़ को लिखें, किसी दुकान वाले से, किसी भाई से, किसी से भी हेल्प लें कि आपको बाहरी होने के नाते धमकी दिया जा रहा है। तो इस रिगार्डिंग ये लोग, आप ये नहीं समझना कि ये लोग कुछ नहीं कर सकता है। सीवीसी बहुत बड़ा चीज़ होता है वहाँ के लिए। सीवीसी से जो है, जो NMDC का सीवीसी होता है, उससे हर कोई मतलब वो आंतरिक रूप से जानकारी इकट्ठा करेगा और इस बारे में ज़रूर कुछ ना कुछ करेगा। उसके बाद फ्रेंड्स, जैसे मान लो आज आप डिमांड कर रहे हो कि एग्जाम सेंटर बदल दिया जाए, तो कल को आप जॉब मिल जाएगा, ठीक है, आप लोग सफल होंगे, मैं निश्चित बोल रहा हूँ। कल को आप जॉब मिलेगा तो आपको तो किरंदुल बचेली में ही जॉब करना है, फिर ये तो होगा नहीं आप बोलोगे कि मेरा जॉब का क्षेत्र बदल दो, मुझे हैदराबाद भेज दो, मुझे कर्नाटक भेज दो, मुझे पन्ना भेज दो। तो आपको स्थिति से अभी तैयार होके सामना करना है, ठीक है। उस परिस्थिति को आप टाल नहीं सकते हैं। आपको एग्जाम भी किरंदुल में देना है, सफल भी होना है, बचेली में भी आपको एग्जाम देना है और आपको वहाँ पे जॉब भी करना है। ये जो स्थानीय लोग बने हुए हैं, ये वहाँ के स्थानीय अधिकतर नहीं है, ये बाहरी ही हैं। आपको समझना है, ये बाहरी ही हैं। तो आपको जाना है, एग्जाम देना है। और फ्रेंड्स, मैं वहाँ का जो दंतेवाड़ा का एसपी है श्री अभिषेक पल्लव या डॉक्टर अभिषेक पल्लव, उनका मोबाइल नंबर लिख रहा हूँ, उस पर आप मैसेज कॉल करके ज़रूर हेल्प लेने का कोशिश करिए। और इस रिगार्डिंग आपके पास जो अगर कोई धमकी या कुछ है तो उसको ज़रूर वहाँ पे सेंड करिए कि ऐसा बोला जा रहा है और हम ज़रूर एग्ज़ाम देने आएंगे, इस बारे में सुरक्षा का ध्यान रखा जाए। तो मैं मोबाइल नंबर लिख देता हूँ, nine four seven nine one nine, फिर उसके बाद four three double zero, four three double zero. और ईमेल आईडी भी नोट कर लेंगे इनका आप, A B H I H I S H E K P P A double L A V A, कहीं पे गैप नहीं है, और at the rate Gmail dot com.
तो आप इनको भी मेल, उसी मेल को जो है कॉपी करके, और जो NMDC का आपका हेड ऑफिस है हैदराबाद, इन सभी जगहों पे एक ही मेल को लिखें और इन सभी जगहों पे आप मेल ज़रूर करें, ताकि ऐसा जो लोग गीदड़ भपकी दे रहा है इनके बारे में भी सूचना वहाँ जाए। और देखिए वो लोग तो पहले से ही सतर्क है, क्योंकि ये सब जब कार्रवाई हो रहा है तो वहाँ पे आप देखेंगे पुलिस का हो गया, फोर्स का बहुत अच्छा बंदोबस्त रहेगा, मैं ये बोल सकता हूँ, क्योंकि फोर्स हो गया या पुलिस हो गया वो नहीं चाहेगा कि कोई आपका अप्रिय घटना हो, तो वो लोग पूरा सतर्क रहेगा। आप को डरने का कोई आवश्यकता नहीं है। वहाँ पे आप देखेंगे जितना आदमी नहीं है उससे ज़्यादा आपको अधिकतर फोर्स, पुलिस ये सब दिखेगा। तो यही बताना था फ्रेंड्स कि और भी आ, कुछ इम्पोर्टेंट जो न्यूज़ पता चलेगा मैं आपके साथ शेयर करते रहूँगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और फ्रेंड्स मैं बता दूं, ये सब मैं जो है अपना मतलब पब्लिसिटी के लिए नहीं कर रहा। मैं आपको अभी भी बता दूं, मैंने अपना चैनल का मोनेटाइजेशन नहीं किया है। मोनेटाइजेशन मतलब जिससे यूट्यूब से पैसा आता है, ठीक है। और कम से कम लगभग तीन लाख व्यूज हो गए हैं, जबकि अधिक से अधिक पचहत्तर हज़ार या एक लाख व्यूज पे ही मोनेटाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। तो कुछ लोग ये भी समझ सकते हैं कि लग रहा होगा कि ये अपना पब्लिसिटी के लिए सब वीडियो बना रहे हैं। नहीं, मेरा बस एक उद्देश्य है कि जो गलत हो रहा है, यानी जो एग्ज़ाम देने से बोल रहा है कि नहीं आने देना है, तो उनके खिलाफ ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। और फ्रेंड्स मैं बता दूं कि आप एग्ज़ाम देंगे तो आपको ज़रूर इसका फ़ायदा मिलेगा। आप खुद सोचिए, जिन लोगों को कोचिंग प्रोवाइड किया जा रहा है, स्पेशल कोचिंग दिया जा रहा है, तब भी उनको डर बना हुआ है कि बाहरी लोग आएगा तो सिलेक्शन छीन ले जाएगा। तो अब आप उनकी स्थिति खुद समझ सकते हैं कि उनकी स्थिति क्या होगी पढ़ने की, कि उनको बैठा के दो महीना से पढ़ाया जा रहा है तब भी वो बोल रहे हैं कि बाहरी लोगों को एग्ज़ाम ना देना दिया जाए। तो आप अपना तैयारी अच्छा करके जाएं। BEST OF LUCK मेरी तरफ से आपको हर एक वीडियो में रहेगा, हर एक दिन रहेगा, और आपका हर एक समय BEST OF LUCK मेरी तरफ से रहेगा। Thank you.